खबर है यूपी की जहां यूपी के रामपूर में वर्तमान नगर पंचायत अध्यक्ष्व भाजपा नेता हरियों मोर्या ने सपानेता आजम खान को खरी कोटी सुनाई उन्होंने नसियत देते हुए कहा कि आजम खान हमेशा कहते हैं कि मुझे पाकिस्तान भेज दो आजम खान जी आप जाओ ना आपको रोका किसने है पर एक बाय जान लो कि आपको हिंदुस्तान में जितनी आजादी है उतनी पाकिस्तान में नहीं मिलेगी आप जो जहरीले बयान देते हो अगर वो आपने पाकिस्तान में दिये होते तो आप जेल की सलाकों के पीछे होते नहीं तो आप आतंगवादियों की गोली का शिकार हो गए होते हमारे देश में हिंदू मुस्लिम सिख हिसाई जैसे सभी धर्मों के लोग बड़ी ही शांती प्रिये महोल में रहते हैं पाकिस्तान की तरह डर और मोत के साई में नहीं यह हिंदूस्तान है जहां आप महफूज हो आजम خान सुरक्चित है हमारा लोकतंत्र विवस्ता है जिसे जहां रहना है जब पाकिस्तान जाना चाहते है उसी से चले जाए मगर पाकिस्तान में इतनी खुली अजादी नहीं मिल सकती कि भारत में रेकर, जो आजमी भारत में को डान के कर यहां सुरक्चित है और मुझे उम्मीद है کہ पाकिस्तान में पाकिस्तान के ख्लाब इतना बोला होता ता तो जेल के सलाकों के पीछे होते जहां तेल्बादी उनकी हसनिया कर दियोती यह भारत है लोगतंतर विबस्ता है इसलिए यहां सुरक्षेत हैं यहां सबका संस्मान है इसलिए कोई ये नहीं कैसा कता कोई हिंदू मुसलमान की यहाँ पर कोई किसी के साथ जुल्म जासती नहीं होती है पाकिस्तान में लोगों के साथ क्या जुल्म जास्ती होती है वहां के अल्प संक्यों के साथ बहुत धर्रा श्याद हिए हिंदुस्तानी अपना ले भारत के लोग तो यहां पर आजम खा का क्या हाल होता तो आजम खार यहां पर सुरक्षित और जिंदे सुरक्षित नहीं रह इसे आदमी कु ततकाल यहां चोड़कर हिंदूस्टान न चोड़कर चले जाना चाहिये और जो पाकिस्तान में जा कर देखलें," bardzoac. यहां पर पाकिस्तान जा कर दस चाल मी सुरक्षी तो जिन्दी नहीं रह सकते है जेबीडी बांकुटास लाय है state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.